हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel target teacher exam study पे। दोस्तों आज इस वीडियो में बात करेंगे ctet 2020 के अंतर्गत मैथ पेडागॉजी के जो 50 महत्वपूर्ण प्रश्नों की जो सीरीज चला रहे हैं दोस्तों, उसका Part-3 है। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे लाइक करना, साथ में चैनल पर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस करिए जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको शीघ्र ही मिलती रहे। तो दोस्तों ऐसे वीडियो की पीडीएफ प्राप्त करने के लिए हमारे टेलीग्राम channel target teacher exam study से जुड़िए। तो दोस्तों पहला प्रश्न है, विद्यालयी पाठ्यक्रम में गणित का महत्व होता है। ऑप्शन है बच्चों को सामाजिक गतिविधियों में सक्रिय भूमिका निभाने में सक्षम बनाना, और सेकंड है बच्चों में नैतिक मूल्यों का विकास करना, थर्ड है बच्चों के बौद्धिक स्तर का विकास करना, और फोर्थ ऑप्शन है उपयुक्त सभी। तो दोस्तों विद्यालयी पाठ्यक्रम में गणित का महत्व क्या होता है, उपयुक्त सारे ऑप्शन सही हो जाएंगे। तो दोस्तों गणित में इन सभी का महत्वपूर्ण महत्व होता है। नेक्स्ट बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है गणित शिक्षण का महत्व क्या हो, महत्व है। ऑप्शन है आपके विज्ञान में, समुदाय में, सिद्धांत एवं तर्क में, ऑप्शन है सभी। तो दोस्तों यहाँ पे आपका ऑप्शन फोर्थ सही हो जाएगा। जो गणित शिक्षण का जो महत्व होता है वो हमें विज्ञान, समुदाय, सिद्धांत एवं तर्क में महत्वपूर्ण भूमिका होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तीन की बात करेंगे। क्वेश्चन नंबर तीन है, फरहान ने विद्यालय के पुस्तकालय में जाने पर यह पाया कि कहानी अनुभाग में रखी सौ पुस्तकें नष्ट हो गई हैं, बीस पुस्तकों का किसी को पता नहीं है, दो सौ उन्नीस पुस्तकें अलमारी में रखी हैं और एक सौ बत्तीस पुस्तकों को बच्चों को पढ़ने के लिए दिया गया है। विद्यालय में कुल कितनी कहानी की पुस्तकें थीं? शिक्षक इस प्रश्न द्वारा निम्नलिखित किस मूल्य को पढ़ा सकता है? दोस्तों ऑप्शन है अन्य की सहायता करना, थर्ड है अन्य, सेकंड ऑप्शन है अन्य के साथ पुस्तकों की साझेदारी करना, और थर्ड ऑप्शन है पुस्तकों की अच्छी देखभाल करना, नेक्स्ट सहयोग की संवेदन संवेदनशीलता। तो दोस्तों थर्ड का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो ये ऑप्शन सही हो जाएगा पुस्तकों की अच्छी देखभाल करना, ये ऑप्शन थर्ड सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, गणित की कक्षा में संप्रेषण का उल्लेख किस क्षमता का विकास करना है? ऑप्शन है आपके पास में दंड आरेख, बार ग्राफ को देखकर आंकड़ों का अर्थ लगाना, सेकंड है कक्षा में पूछे गए प्रश्नों का तुरंत उत्तर देना, गणित की समस्याओं पर दूसरे के विचारों का खंडन करना, फोर्थ है गणितीय विचार को सुव्यवस्थित, संचित और स्पष्ट करना। तो दोस्तों गणित की कक्षा में संप्रेषण का जो दोस्तों कहने का मतलब संप्रेषण का उल्लेख किस क्षमता का विकास करना होता है, तो यहाँ पे क्वेश्चन आपका दोस्तों फोर्थ सही हो जाएगा, गणितीय विचार में सुव्यवस्थित, संचित और स्पष्ट करना इसका महत्वपूर्ण रोल होता है, इसका विकास होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पाँच की बात करेंगे दोस्तों। क्वेश्चन नंबर पाँच है, गणित शिक्षण में मूल्यांकन किया जाना चाहिए। ऑप्शन है सीखने के अनुभव प्रदान करते समय, सेकंड है उद्देश्यों का स्पष्टीकरण करते समय, थर्ड है उद्देश्यों का स्पष्टीकरण तथा अनुभव प्रदान करने के बाद, और फोर्थ ऑप्शन है उपरोक्त सभी स्तरों पर। तो दोस्तों जो गणित शिक्षण में मूल्यांकन किया जाना चाहिए, उपयुक्त सभी बिंदुओं को हमें ध्यान रखना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करेंगे, क्वेश्चन नंबर छः है, मूल्यांकन परिणामों के आधार पर छात्र के संबंध में पूर्ण सतर्कता के साथ भविष्यवाणी की जा सकती है। इस कथन से आप पूर्णतः सहमत हैं, आंशिक रूप से सहमत हैं, थर्ड है सहमत नहीं है, फोर्थ ऑप्शन है कुछ कहा नहीं जा सकता। तो दोस्तों बच्चे का जब मूल्यांकन किया जाता है दोस्तों, जब बच्चों का शिक्षण अध्ययन के समय जब बच्चों का मूल्यांकन किया जा सकता है तो पूर्ण सतर्कता की भविष्यवाणी की जा सकती है। तो पूर्णता दोस्तों ये क्या है, सहमत है इससे, क्योंकि बच्चे की जो बौद्धिक स्तर को जानकर भविष्यवाणी की जा सकती है तो बच्चा के किस प्रकार का होनहार है या इसमें भविष्य के प्रति किस प्रकार के लक्षण हैं, तो ऐसी संभवता पूर्णतया सहमत है, भविष्यवाणी की जा सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सात है, एक अध्यापक अपनी कक्षा में छात्रों को त्रिभुजों की रचना संबंधी प्रश्न हल करवाता है, वह कक्षा में किस क्षेत्र से संबंधित शिक्षण कर रहा है, बताना है दोस्तों। प्रश्न नंबर सात का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन है आपके मापन संबंधी, मूल्यांकन संबंधी, अधिगम संबंधी और फोर्थ है संख्या विधि संबंधी। दोस्तों यहाँ पे आपका फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा, मापन संबंधी। दोस्तों जब एक कक्षा में एक अध्यापक अपनी कक्षा में छात्रों को त्रिभुज की रचना संबंधी, त्रिभुज की रचना संबंधी प्रश्न हल करवाता है तो वह कक्षा में मापन संबंधी शिक्षण करा रहा है। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आठ है, आंकड़ों के विश्लेषण संबंधी विद्यार्थियों की समझ का आकलन करने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त रूपां रूपात्मक कार्य क्या है? ऑप्शन है वर्ग पहेली, सर्वेक्षण आधारित परियोजना, प्रश्नोत्तरी, भूमिका निर्वाह या रोल प्ले। तो बताइए क्वेश्चन नंबर आठ का आंसर क्या हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन फोर आपका सेकंड सही हो जाएगा, सर्वेक्षण आधारित परियोजना। नेक्स्ट बात करेंगे, नेक्स्ट है प्रश्न नंबर नौ है, विद्यार्थियों से ऊर्ध्वाधर सम्मुख कोणों के मध्य संबंध स्थापित करने के लिए कहा जाता है।
वे कई आकृतियाँ खींचते हैं, कोणों को मापते हैं और यह देखते हैं कि ऊर्ध्वाधर सम्मुख कोण कैसा है दोस्तों, समान है। तो आपको बताना है कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। ऑप्शन दोस्तों आपके हैं औपचारिक निगम निगमन स्तर, दूसरा है अनौपचारिक, फर्स्ट ऑप्शन है अनौपचारिक निगमन स्तर, दूसरा है निगमन स्तर पर, और तीसरा है चाक्षुषीकरण के स्तर पर, और फोर्थ है विश्लेषणात्मक स्तर पर। तो बताइए दोस्तों यहाँ पे विद्यार्थियों में ऊर्ध्वाधर सम्मुख कोण के मध्य संबंध स्थापित करने के लिए क्या कहा जाता है? तो वो आकृतियाँ खींचते हैं, कोणों को मापते हैं और यह देखते हैं कि उधर सम्मुख कोण समान है। तो ये दोस्तों क्या कर रहे हैं, ये विश्लेषण विश्लेषणात्मक स्तर पर मूल्यांकन कर रहे हैं। नेक्स्ट बात करेंगे, नेक्स्ट आज का अंतिम क्वेश्चन है, पियाजे का विश्वास था कि सामाजिक अनुदेशन से सीखना होता है और गणित का एक शिक्षक पियाजे के सिद्धांत में विश्वास करता है। ऑप्शन है आपके दोस्तों, कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो दोस्तों आपके ऑप्शन है विभेदित अनुदेशन का प्रयोग करना, सेकंड ऑप्शन है चाक और टाक पद्धति का प्रयोग करना, थर्ड ऑप्शन है थर्ड ऑप्शन है कक्षा में बहुत सारे हस्त हस्त परिचालकों का प्रयोगशाला गतिविधियों का प्रयोग करना, फोर्थ ऑप्शन है सामूहिक परियोजना और सामूहिक परिचर्चा का प्रयोग करना। तो बताइए दोस्त कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो दोस्तों आपका ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा, सामूहिक परियोजना और सामूहिक परिचर्चा का दोस्तों क्या करना, प्रयोग करना। तो दोस्तों आप सभी को मेरा प्रयास वीडियो ये कैसा लगा? तो दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे लाइक करना, साथ में अपने दोस्तों को शेयर करिया करना, और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी करिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस करिए जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको शीघ्र ही मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के जय हिंद जय भारत।